एक दिन हम सब दूसरे को यही सोच कर खो देंगे कि वो मुझे याद नहीं करता तो मैं उसे याद क्यों करूँ जी हाँ आज हमारी एगो इतनी बड़ी हो गई है कि हमको छोटी सी बात भी चुप जाती है और हम वो छोटी सी बात जो है वो कहीं न कहीं हमारे रिष्टों में करवाट ले आती है तो tip of the day ये है कि अगर किसी दोस्त ने किसी रिष्टेदार ने आपको लंबे समय से हाई हेलो नहीं कहा याद नहीं किया तो पहल आप कीजिए इससे आपकी रिष्टों की कड़वाट भी खतम होगी और आपना रिष्टा भी बचा रहेगा नमस्कार मैं हूँ अमित मलोतरा आज के हमारी इस खास पेशकश मेरा ब्लॉक मेरी खबर में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे B4 ब्लॉक के L.I.G. फ्लैट्स की तो चलिए देखते हैं हमारी ये रिपोर्ट सर्द मौसम की कडाके की सर्दी से कुछ राहत मिल सके इसके लिए B4 फ्लैट्स के ये रिजिजिजन्स यहां दिन में धूप का अनन्द ले रहे हैं FNI News की टीम जब यहां पहुँची तो इन रिजिजिजन्स ने इस पाक और अपने ब्लॉक से संबंदित किन परिशानियों का जिक्र किया आईए आपको सुनवाते हैं काड़ियों का आना जाना लगा रहता है बैरिकेड नहीं है यह स्टेंडिंग बैरिकेड होते हैं वो लगने चाहिए चारों तरफ इस पॉकिट के और पार्कों में काफी गंद की रहती पार्कों में हमेशा सफाई नहीं रहती बीफर ब्लॉक के इन एलाईजी फ्लैट्स के इस पहले पार्क में भी हाल ही में बच्चों के खेलने के लिए ये जूले लगाए गए हैं लेकिन आवारा कुटों और गायों के पार्कों में डेरा डाल लेने से इन पार्कों की हालत बर्च से बद्तर हो गई है जम्हादारों की अर्टालें सीरी की अर्टालें तो खूड़ा बहुत पड़ा हुगा है। कुछ प्रशासन की अंदेखी और कुछ हमारी लापरवाई से इस पाक को देख कोई नहीं कह सकता कि कि यहां पर कभी कोई पाक भी हुआ करता था। और चपसे मैं यहां पर आया हूँ, चपसे मैं देख रहा हूँ कि यह जो पार्की के सफाई है, कोई भी सरकारी करबचारी आकर यहां पर साथ नहीं किया है। इसकी सफाई के लिए सिर्फ जो पहले वाले जितने लोग यहां पर हैं, उनोंने मिलकर ही इसकी सफाई की है। चाहते हैं कि कुछ एक यहां का सुधार हो, थोड़ा बहुत पार्क और ग्री आजाए, जिसके सफाईोग से लोगों ने कूड़ा भी डालना बन कर दिया, हमने फाइन उसके उपर लगाया, पहले डलता था, वो भी अब सुधार हो गया, तो अब बस गौर्नमेंट से ज्यान नहीं दिया जा रहा, हम चाहा रहे हैं कि इसमें एक यह तो बॉंडरी बन जाए, और पार्क की रेगुलर सफाई होती रहे, ऐसा नहीं कि इस ब्लॉक के सभी पारकों की हालत खरसता है, कुछ पारक्स इस पारक की तरहां आपको साफ सुथरे और काफी हद तक मेंट स्टेन भी दिख जाएंगे, लेकिन इस खूबसूरती का श्रे पूरी तरह से यहां की RWA को जाता है, जो ना केवल खुद इन पारकों के रखरकाव के लिए प्रयासरत है, बलकि वो प्रशासन को भी सजग रखती है, पारकों की स्थिती लगबक सामान्य है, मैं बहुत हूँ, MCD की अभी जो हालत है, वो बहुत अच्छी नहीं है, परन्तो फिर भी MCD की अधिकारी और हमारी निगम पारशद मंजु खंडेलवाल के माध्यम से, जब भी हम उन्हें बुलाते हैं कोई स्पेशल मालनी जीए, कोई ओकेशन है, कोई दिवाली है, कोई होली है, या आपके कमेंट्स लगातार मिल रहे हैं, उमीद करते हैं कि आपका और हमारा ये संयुक पर्याज हमारे ब्लॉक्स और हमारे शेहर की हर्याली को बनाए रखेगा, तो रहिए ना बेखबर, करेंगे आपको बाखबर, देते रहिए हमें खबर, कल फिर होगी मुलाकात, दिस आपके मलुक्रा साइन ओफ